साथियों, चढूनी नई सियासी पार्टी और अफीम की खेती, क्या है ये सारी बात? चढूनी ने बढ़ाई sanyuktsangharshparty, 117 सीटों पर चुनाव लड़ेंगी पार्टी। पंजाब में अफीम की खेती की पैरवी। भारतीय किसान यूनियन के नेता गुरनाम सिंह चढूनी ने संयुक्त संघर्ष समिति बना ली है। संयुक्त संघर्ष समिति पार्टी नाम से जो पार्टी गठित की है उसका मिशन 2022 पंजाब से शुरू होगा। इसकी घोषणा चंडीगढ़ में आज 11 बजे प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए कर दी गई। चढूनी ने कहा कि हमारा मकसद अमीर होना नहीं है। भाजपा 5 प्रदेशों में चुनाव जीतती है तो भाजपा बिल वापस लाएगी, ऐसी कोई संभावना नहीं है। फिर वापस लाएगी तो किसान लड़ने के लिए तैयार है। पंजाब में हमारा गठबंधन किसी के साथ नहीं है। 117 सीटों पर लड़ने के लिए हम तैयार हैं। पंजाब में अफीम की हो खेती, चढूनी ने कहा। किसान, मजदूर और व्यापारी को एकजुट होना पड़ेगा। पंजाब में नौजवान परेशान है। जिन अंग्रेजों को निकाला था, हमारा युवा उन्हीं अंग्रेजों के पास जा रहा है। पंजाब के अंदर कारोबार और रोजगार नहीं है। हर संभव प्रयास करेंगे कि पंजाब में हर व्यक्ति को रोजगार मिले। कृषि में बड़े बदलाव की ज़रूरत है। खेती की विदेशों में डिमांड हो सकती है। पैदा करने से लेकर उपभोक्ता तक का कारोबार किसान के पास होगा। ऐसी खेती की जाएगी जिसके विदेशों में डिमांड हो। अफीम की खेती करें शुरू तो पंजाब उन्नति कर सकता है। अफीम नशा नहीं है, कमाई है, इसे हंसी में मत लेना। 32 किसान जत्थेबंदियों में से 9 अलग हैं। चढूनी ने कहा कि 32 किसान संगठनों से 9 जत्थेबंदियां अलग हुई हैं, वे न्यूट्रल रहेंगे। उनकी पार्टी का रजिस्टर्ड होना शेष है। चुनाव चिन्ह नहीं मिला है। सवाल के जवाब में उन्होंने कहा कि चुनाव केवल पार, राजनीतिक पार्टियां ही लड़ सकती हैं। भाजपा को देश बचाने की बे, देश बेचने की छूट दे दो। हम उनको लगाम लगाने के लिए ये कह रहे हैं। हमारी बदकिस्मती है कि देश में गुंडा राज है। मंत्री किसी किसानों को कुचल रहा है। ऐसे गुंडे लोगों को राज करने दें। पंजाब में 80 लाख वोट किसानों की है, 59 लाख वोट से सरकार बनी है। चढूनी ने कहा कि राजनीति में गलत काम करने वालों को निकालने की ज़रूरत है। तो साथियों, अब ये पंजाब में नई सियासी पारी क्या रंग लाएगी, ये एक नई अपडेट थी आप सभी के लिए। अगर आपको अपडेट अच्छी लगी, चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को शेयर करना। नमस्कार, वंदे मातरम।